So hello my dear friends, my dear students, once again welcome all of you. आप सभी का स्वागत है हमारे ट्वेल्थ क्लास के नेक्स्ट चैप्टर में। Flamingo बुक का आज मैं लेके आया हूँ आपके लिए चैप्टर नंबर फोर, जिसका फर्स्ट पार्ट आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। और चैप्टर का नाम है the RATTRAP. The RATTRAP का मतलब होता है चूहेदानी, जिसमें हम कुछ ना कुछ चूहे को लालच दे करके और उस चूहेदानी में बुला करके और वहीं पर उसे जकड़ लेते हैं, वहीं पर उसे फंसा लेते हैं। ठीक है, तो इस तरह का एक ये फिलोसफिकल चैप्टर है कि दार्शनिक तौर पर, जीवन दर्शन के तौर पर दुनिया में बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो हमें लालच दे करके अपनी ओर बुलाती है और वहाँ बुला करके फंसा लेती है। उसके बाद हम कितनी भी कोशिश करें दिलो जान से उससे बाहर निकलने की, लेकिन हम उससे बाहर नहीं निकल पाते। क्यों? क्योंकि जब बेट, यानी कि जो हमारे को फंसाने के लिए बेट रखा गया था, जो हमें लालच देने के लिए रखा गया था, उसके वजह से, उसके चक्कर में हम अब उस चंगुल में फंस चुके हैं। तो यहाँ पर जो हमारा ऑथर है उसका बहुत एक अतरंगी सा मिजाज है, उसका उसी तरह का एक थॉट प्रोसेस है कि भाई ये पूरी की पूरी दुनिया जो है ना, इसमें जो कुछ हो रहा है, जो कुछ हम कर रहे हैं, ये सब RATTRAP है, यानी पूरी दुनिया ही RATTRAP है। और जो कुछ हमें आसानी से मिल जाता है वो एक बेट है, वो एक चारा है जिसके लालच में आकर के हम इस दुनिया में फंसे हुए हैं। तो इस तरह का एक चैप्टर है जहां पर आपको अलग-अलग कैरेक्टर्स देखने को मिलेंगे और खास करके ह-, उसके अंतर्मन की भावना, जो ऑथर है हमारा, उसके अंतर्मन की भावनाएं कैसे आती है, कैसे वो चीज़ों को देखता है, कैसे उसके जीवन में एक सकारात्मक परिवर्तन आता है, उन सारी चीज़ों को हम इस चैप्टर में आज डिस्कस करने वाले हैं। और मैं आप लोगों को ये बता दूं, one of my favourite chapter है ये। ट्वेल्थ क्लास में जितने चैप्टर्स लगे हुए हैं उनमें से मेरा फेवरेट चैप्टर आप इसे कह सकते हैं, वन ऑफ द फेवरेट। और भी कुछ चैप्टर्स हैं जो मुझे बहुत अच्छे लगते हैं, उन्हीं के साथ ये चैप्टर, जैसे कि आप लोगों ने देखा होगा, हम पढ़ते समय बहुत इंजॉय करते हैं। मैं इस चैप्टर को पचासों बार पढ़ चुका हूँ और आगे पचासों बार पढ़ने के लिए तैयार हूँ। क्यों? क्योंकि मुझे हमेशा मज़ा आता है जब भी मैं ये चैप्टर पढ़ता या पढ़ाता हूँ, मुझे बहुत ही अच्छा लगता है। ठीक है गाइस, तो आज हम लोग इस चैप्टर को स्टार्ट करते हैं, देखते हैं कि जो ऑथर है उसकी ऐसी मानसिकता क्यों है कि दुनिया एक RATTRAP है और हम सभी लोग इस RATTRAP में फंसे हुए हैं। अलग-अलग लोगों के लिए अलग-अलग चीज़ें जो है वो चारे का यानी कि बेट का काम करती है। चलिए let's start our chapter. Once upon a time there was a man who went around selling small rat traps. एक बार की बात है, एक आदमी था, वह आदमी जो था वो चारों तरफ दुनिया में घूम घूम करके सेलिंग स्मॉल रेड ट्रैप्स, छोटी छोटी चूहेदानियां बेचने का काम करता था। ऑफ वायर, जो कि तार की बनी हुई होती थी। ही मेड देम हिमसेल्फ, वह स्वयं ही उनका निर्माण करता था, वह स्वयं ही उन्हें बनाता था। एट ऑड मूवमेंट्स, मतलब अनियमित रूप से। ऑड मूवमेंट्स का मतलब कभी बनाता कभी नहीं बनाता। ऐसा नहीं था कि उसकी कोई दुकान है और उस दुकान पे बैठ के अपने घर पे बैठ करके डेली वो RATTRAPS बना रहा है और RATTRAPS बेच करके और अपना घर चला रहा है, अपना भरण पोषण कर रहा है, ऐसा नहीं था। वो एक घुमक्कड़ था, ठीक है, जो सड़क पर इधर उधर घूमता रहता था, कहीं रहने का ठिकाना नहीं, कहीं टिकने का ठिकाना नहीं, कहीं पर कुछ कचरा वगैरह मिल गया तार वगैरह का तो उससे RATTRAP बना लिया, बना करके बेच दिया और उससे जो भी मिला वो खा लिया और आगे फिर भिक्षावृत्ति के लिए, भीख वगैरह मांगने के लिए वो निकलता रहता था। इस तरह का कुछ है जो अभी आगे आएगा, उसका पूरा इंट्रोडक्शन आगे आएगा, ठीक है। तो नियमित रूप से वो ये काम नहीं करता था, अनियमित रूप से करता था। फ्रॉम द मटीरियल, उन सब पदार्थों से ही got by begging in the stores, या तो दुकान पे भीख मांगने से उसे मिल जाता, और एट द बिग फार्म्स, या बड़े-बड़े फार्म्स पर जाकर के उसे मिल जाता था। बट इवन सो, लेकिन फिर भी the business was not specially profitable. ये कोई ऐसा बिजनेस नहीं था, ऐसा व्यवसाय नहीं था जो बहुत ही लाभदायक हो कि भाई वो RATTRAP बेच करके कोई करोड़पति बन रहा हो, ठीक है। मैंने बताया ना, वेगाबॉन्ड था, घुमक्कड़ किस्म का इंसान था, उसे जहां कुछ सामान मिल जाता उससे बना करके बेच लेता और अपना एक दो टाइम का खाने का जुगाड़ कर लेता। So he had to resort to both begging and petty thievery to keep body and soul together. तो वो क्या करता था, कुछ इस तरह का काम करता था जिसमें दोनों ही चीजें सम्मिलित थी, भीख भी मांगता था और पेटी थीवरी, छोटी मोटी चोरी, जैसे किसी के आ, दुकान है, दुकान के बाहर कोई तार का बंडल पड़ा है छोटा सा उलझा हुआ सा, जो उसके भी किसी काम का नहीं है, लेकिन फिर भी ऐसा नहीं है कि उससे इजाजत लेके ले लिया, वो उसे उठा करके चलता बनता था कि हाँ ठीक है उठा ली। तो छोटी मोटी चोरी, कोई बड़ी चोरी नहीं करता था। To keep body and soul together, कि अपने शरीर और अपनी आत्मा को साथ में रख सके। इसका क्या मतलब है? शरीर और आत्मा को साथ में रखने का क्या मतलब है? जीवित रह सके भाई, जिंदा रह सके, ठीक है। हमें भी तो दो वक्त की रोटी चाहिए होती है, तो उसे केवल दो वक्त की रोटी चाहिए थी ताकि वो जीवित रह सके। Even so his clothes were in rags, बल्कि उसके जो कपड़े थे वो भी रैग्स थे। रैग्स का मतलब होता है फटे टूटे या फटे पुराने कपड़े थे। His cheeks वर संकन, उसके गाल जो है वो धसे हुए थे अंदर की ओर। And hunger gleamed in his eyes, और भूख जो है उसकी आंखों में लगातार नजर आती थी, यानी कि कभी भी कितना कुछ भी कर ले हमेशा पेट भर खाना नहीं खा पाता था, भूख जो है उसकी आंखों में लगातार दिखाई देती थी। एक सेकंड का रिवीजन। एक ऐसा व्यक्ति है जिसके पास रहने वगैरह के लिए कुछ नहीं है, छोटी मोटी चोरी करके और बेगिंग करके, भीख मांग करके अपना जीवन यापन कर रहा है। चोरी वो उन चीज़ों की करता है जनरली जिनसे वो RATTRAP बना सके और RATTRAP बना करके बेच करके अपनी बॉडी और सोल को साथ रख सके, जीवित रह सके।
दिखने में कैसा है? पतला दुबला सा, गाल धसे हुए हैं, आंखों में हमेशा भूख खाने की, और कोई नहीं, खाने की भूख, ठीक है कि भाई दो वक्त की रोटी मिल जाए, खाने की भूख उसकी आंखों में हमेशा दिखती रहती थी। और साथ ही साथ उसने फटे पुराने कपड़े पहने हुए थे जिन्हें हम रैग्स कह सकते हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। No one can imagine how sad and monotonous life can appear to such a vagabond. कोई भी कल्पना नहीं कर सकता, ठीक है, how sad and monotonous के कितना उदासीपूर्ण, कितना नीरस, कितना, अ, पीड़ा से भरा हुआ और नीरस या उदास उसका जीवन हो सकता था। लाइफ कैन अपीयर, जीवन कैसा दिखाई देता है ऐसे व्यक्ति का, टू सच अ वेगाबॉन्ड, जो एक घुमक्कड़ हो। घुमक्कड़ मतलब जिसके पास रहने के लिए घर नहीं है, कुछ भी नहीं है, कोई संसाधन नहीं है, बस समाज में इधर उधर एक शहर से दूसरे शहर, तीसरे शहर, गांव, कहीं ना कहीं घूमता रहता है। जहां दो रोटी खाने को मिल गई खा लिया, ज़मीन पे ही सो गया, कभी पेड़ के नीचे, कभी बेंच पे, कभी रोड के किनारे, कोई फर्क नहीं पड़ता। तो ऐसे व्यक्ति का जीवन कैसा हो सकता है इसकी हम कल्पना भी नहीं कर सकते। Who plods along the road, जो बस सड़क के सहारे सहारे चलता रहता है। Left to his own meditations, अपने ही विचारों में, अपने ही ध्यान में, अपनी ही कल्पनाओं में खोया हुआ। ऐसे लोग बड़े दार्शनिक किस्म के होते हैं। थोड़े बहुत भी अगर पढ़े लिखे हैं और इस तरह का जीवन जी रहे हैं तो उनके पास कुछ नहीं है दिन भर करने के लिए। वो दिन भर बैठे बैठे वो सोचते रहते हैं, ख्यालों की गुत्थियां उलझाते रहते हैं और उन्हें सुलझाते रहते हैं। ऐसे लोगों की बातें समझने के लिए बहुत दिमाग चाहिए। अभी आगे देखना आप, ये ऐसी ऐसी बातें बताएगा राज की। एक वेगाबॉन्ड है, घुमक्कड़ किस्म का इंसान, लेकिन जब आप इसका दर्शन देखोगे, जब आप इसकी फिलॉसफी देखोगे, तब आपको समझ में आएगा कि जीवन कितना उलझा हुआ हो सकता है। तो बस उन्हीं विचारों की तरफ, उन्हीं कल्पनाओं की तरफ ये चैप्टर हमें लेकर के जाएगा। टू his own meditation, अपने ही विचारों में, चिंतन में खोया हुआ। To his own, but one day this man had fallen into a line of thoughts, लेकिन एक दिन ये आदमी जो है विचारों की पंक्ति में खो गया। Had fallen into a line of thoughts का मतलब विचार, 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 सोचते रहना, बस दिल भर कुछ ना कुछ, कुछ ना कुछ, किसी ना किसी विषय को ले लेना और उस बारे में सोचते रहना। Which really seemed to him entertaining, जो इसके लिए बहुत ही ज्यादा एंटरटेन करने वाला था, मनोरंजक था। आप लोगों ने भी कई बार ये चीज टीन एज में बहुत ज्यादा होती है, विचारों पर बहुत ज्यादा काबू नहीं रहता, हम बहुत कंट्रोल करने की कोशिश करते हैं कि मेरे थॉट्स जो हैं मेरे कंट्रोल में रहे, बट टीन एज ऐसा टाइम होता है, एक नाइन टू ट्वेल्थ का टाइम, कि हमारे विचार बहुत ज़्यादा कंट्रोल में हमारे नहीं रहते। तो उस जगह जब हम जाकर के देखते हैं कि हम बैठे हैं, कुछ पढ़ाई कर रहे हैं, पढ़ाई करते करते कोई एक सेंटेंस पसंद आया, उस सेंटेंस के बारे में सोचना शुरू किया, सोचते चले गए, सोचते चले गए, सोचते चले गए। कभी उन विचारों में हंसते हैं, कभी रोते हैं, कभी आश्चर्य करते हैं, कभी क्या करते हैं। तो अलग अलग तरीके के भाव हमें वहाँ देखने को मिलते हैं और डेफिनेटली वो हमें मनोरंजित करते हैं। लेकिन कई बार हम सोचने की कोशिश करते हैं तो सोच नहीं पाते, कई बार पढ़ने की कोशिश करते हैं और सोचने लग जाते हैं। तो इसी प्रकार से अब इसके पास मनोरंजन का साधन क्या है? केवल सोचते रहना, अपने विचारों में खोए रहना। He had naturally been thinking of his rat trap when suddenly he was stuck by the idea. वो बस स्वाभाविक तौर से अपने रेड ट्रैप्स के बारे में, चूहेदानियों के बारे में सोच रहा था, तभी अचानक उसके दिमाग में एक विचार आया और एक विचार पर वो अटक गया। That the whole world about him, उसके आसपास जितना भी ये संसार है, the whole world and it lands, पूरा संसार, उसकी जितनी भी ज़मीन है, उसका जितना भी समुद्र है, उसके शहर है, उसके गांव है, यानी कि उसके आसपास का जितना संसार है, जितना वर्ल्ड है, was nothing but a big rat trap. ये और कुछ नहीं है, ये पूरा का पूरा संसार एक बड़ा सा रेड ट्रैप है, एक बड़ी सी चूहेदानी है। और इस दुनिया में जितने लोग रह रहे हैं वो सब क्या हैं? चूहे हैं। और वो सारे के सारे चूहे इस चूहेदानी में कैसे आए? किसी ना किसी एक बेट की वजह से। समझने की कोशिश करना, यहाँ इसका कितना सुंदर विवरण ये यहाँ पे देने वाला है कि आप लोग चूहेदानी में फंसे हुए हो, मार्क्स आपके लिए बेट है, ठीक है। कोई और व्यक्ति जो जॉब कर रहा है वो चूहेदानी में फंसा हुआ है, सैलरी उसके लिए बेट है, ठीक है। दादा दादी, नाना नानी जो वृद्ध हो चुके हैं, जिनको पैसे धन संपत्ति इससे कोई मतलब नहीं है, लेकिन पोते पोतियों के साथ, दोहिते दोहितियों के साथ उन्हें अपना समय बिताना है, इसलिए ना चाह करके भी वो इस दुनिया में सम्मिलित हैं या इंटरेस्ट लेते हैं। उनके लिए बेट क्या है? उनके जो ग्रैंडसन या डॉटर्स हैं, ठीक है। तो हर इंसान इस दुनिया में उस चूहेदानी में फंसा हुआ है किसी ना किसी एक चारे को पाने के लिए। उस चारे के चक्कर में वो उतर गया चूहेदानी में, अब फंस गया, अब वो बाहर नहीं निकल सकता। नाइन्थ में क्या स्कोर था, टेंथ में कितना है, eleventh, twelfth, graduation, post graduation, ठीक है। उसके बाद आगे की जो स्टडीज़ है उसमें कितना है, चलो साहब एक से निकल गए दूसरे में आए, क्या सैलरी है, कितना कमाते हो, क्या करते हो, घर में गाड़ी कौन सी है, घर कितना बड़ा है, नया है कि पुराना है। अब ये सारे के सारे जो क्वेश्चंस हैं इनका आंसर देते जाओ और एक रेड ट्रैप से दूसरे रेड ट्रैप में जाते जाओ। ये मैं नहीं कहता, ये हमारा ऑथर कह रहा है। हमारा ऑथर इस तरफ हमारा ध्यान खींचना चाहता है, ठीक है। इससे निकलने का जो रास्ता है वो भी ये और मैं, हम दोनों बताएंगे लास्ट में, ठीक है। ये भी बताएगा उससे बाहर कैसे निकला जा सकता है और मैं भी बताऊंगा कि इससे बाहर निकलने के लिए हमें क्या करना होता है।
So was nothing but a big rat trap, ये सब और कुछ नहीं है, एक बड़ा सा RATTRAP है। It had never existed for any other purpose than to set baits for people. और इसके अस्तित्व का यानी इस दुनिया के होने का और कोई कारण नहीं है, बस एक ही कारण है, देन टू सेट बेट्स, कि ये आपको ललचाने के लिए चारा जो होता है ना, मछली के लिए जो चारा होता है उसको भी बेट कहा जाता है, चूहेदानी में चूहे को बुलाने के लिए जो चारा होता है उसे भी बेट कहा जाता है। तो ललचाने वाली वस्तुएँ केवल और केवल इसने सेट कर रखी है फॉर पीपल, लोगों के लिए, कि लोग आकर के इस संसार में पढ़ सकें। देखो, इस संसार में होना और इस संसार में पूरी तरीके से लिप्त होने में बहुत ज़्यादा अंतर है, बहुत ज़्यादा डिफरेंस है। सबसे पहले एक चीज़ को समझो कि अगर हम पैदा हो गए तो हम संसार में आ गए। अब इसमें तो कोई बेट वाली बात है नहीं कि हमें कोई बेट दिखाओ और हम पैदा हुए, ऐसा तो है नहीं ना। तो अब क्या है कि यहाँ पे जब हम कहते हैं द वर्ल्ड ऑफ पोजेशन, यानी कि ऐसा संसार जो वस्तुओं से, जो कामनाओं से, जो इच्छाओं से भरा हुआ है, ये उस संसार की बात कर रहा है। It's, he is not talking about the real existing world. जो वास्तविक संसार है उसकी बात नहीं कर रहा है, ये बात कर रहा है वर्ल्ड ऑफ पोजेशन की। वर्ल्ड ऑफ पोजेशन यानी वस्तुओं से, इच्छाओं से भरा हुआ जो संसार है, उसमें हम लोग कोई ना कोई वस्तु की प्राप्ति के लिए, कोई किसी ना किसी इच्छा को पूरा करने के लिए हम सभी लोग यहाँ पर किसी ना किसी तरीके से फंसे हुए हैं, और जिस वजह से फंसे हुए हैं वो ही चीज़ क्या काम करती है, बेट का काम करती है। इट ऑफर्ड, ये पेश करता है, आपके सामने रखता है, रिचेस एंड जॉयस। ठीक उसी तरह यानी रिचेस यानी अमीरी को, जॉयस और अमीरी के साथ मिलने वाले आनंद को, शेल्टर एंड फूड, के सर छुपाने के लिए घर होना चाहिए। अब घर तो कितना भी बड़ा हो, एक इंसान को छह बाय तीन की जगह चाहिए होती है सोने के लिए। अब उसका घर अगर सवा सौ गज का है, सौ गज का है, तो भी उसे इतनी जगह मिल जाएगी, अस्सी गज में भी मिल जाएगी, पचास गज में भी मिल जाएगी, दो सौ गज, पाँच सौ गज, हजार गज। तो घर छोटा बड़ा हो सकता है, लेकिन उसे शेल्टर के लिए और खाना खाने के लिए कितनी जगह चाहिए एक घर में। तो क्या कह रहा है कि बड़ा घर होना चाहिए, मैं रिच हूं और ज़्यादा से ज़्यादा जॉय को हासिल करूं। ये तो वेगाबॉन्ड है, ये तो सोच सोच करके ही जॉय को हासिल कर रहा है। इसके लिए तो एंटरटेनिंग क्या है, इसके थॉट्स ही बहुत ज़्यादा एंटरटेनिंग है। इसे टीवी की, आईपैड की, मैकबुक की, इन सारी चीज़ों की ज़रूरत ही नहीं है, जो महँगी महँगी चीज़ें होती है जॉय के लिए। फिर ये कहता है कि शेल्टर एंड फूड, दूसरा बेट क्या आ जाता है, शेल्टर एंड फूड, के सर छुपाने के लिए घर चाहिए, खाना चाहिए, ये भी एक तरह का बेट है। हीट एंड क्लोथिंग, गर्म जगह चाहिए रहने के लिए, क्लोथिंग अच्छे से अच्छे, महँगे से महँगे कपड़े। Exactly as the RATTRAP offered cheese and pork, बिल्कुल उसी तरीके से जैसे एक चूहेदानी जो है उसमें चीज़ लगाया जाता है ताकि चूहा अंदर आ जाए, या पोर्क लगाया जाता है ताकि चूहा अंदर आ जाए।
And as soon as anyone let himself be tempted, और जैसे ही कोई इंसान उससे ललचाता है या उस चीज के लालच में आ जाता है, टू टच the bait, ताकि वो उस वस्तु को, उस बेट को टच कर सके, उसे प्राप्त कर सके, it closed in on him, और ये उस पर तुरंत बंद हो जाता है। अब वो उसमें फंसकर रह गया। इसके लिए एक बहुत अच्छी कहावत आती है, निन्यानवे का फेर, निन्यानवे का चक्कर। एक बार एक व्यक्ति था, है ना, एक छोटी सी कहानी सुना रहा हूँ, लघु कथा बीच में। एक बार एक व्यक्ति था, वो मजदूरी का काम करता था, लेकिन एकदम मस्त रहता था, एकदम तंदुरुस्त, हट्टा खट्टा, एक झोपड़ी में रहता था, वहां उसकी पत्नी भी उसके साथ रहती थी। और वो जिस सेठ के यहाँ काम करने जाता था, जो बहुत ही अमीर था, वो सेठ बिल्कुल ऐसा पतला दुबला सा, मरियल सा, दस बीमारियां से घिरा हुआ, बड़ा सारा उसका बंगला और सैकड़ों नौकर उसके नीचे काम करते थे। तो सेठानी ने एक बार जाकर के सेठ जी से कहा, बोले कि यार ये तुम्हारे यहाँ नौकरी करने आता है, इसको तुम बहुत कम पैसा देते हो, लेकिन उसके बाद भी ये इतना तंदुरुस्त है, खुश रहता है, हमेशा मस्त रहता है, कोई बीमारी नहीं है, एक झोंपड़ी में रहता है अपनी पत्नी के साथ, और अपना इतना बड़ा राजमहल टाइप का घर है और खाने पीने की कोई कमी नहीं, जो खाना चाहो पीना चाहो पियो, उसके बाद भी पचासों तो आपको बीमारियां लगी हुई है, साथ ही साथ आप इतने पतले दुबले और ऐसा लग रहा है कल मरूं आज मरूं, ऐसा क्यों? तो कहता है कि चलो मैं तुम्हें प्रैक्टिकली करके दिखाता हूं कि ऐसा क्यों हुआ। तो सेठ जी ने क्या किया कि निन्यानवे सोने की मुद्राएं, गोल्डन कॉइन जो होते हैं निन्यानवे, वो एक थैली में भर के और उस झोंपड़ी के पास में जाकर के रात को डाल के आ गया। अगले दिन जाकर के उसको जो मजदूर था उसे वो थैली मिल गई, उस थैली को लेकर के अंदर गया, अपने घर में जाकर उसे खोल के देखा, उसे गिने और निन्यानवे पाया। Cut to from this place, यहां एक कहानी खत्म होती है। अब जाते हैं छह महीने बाद क्या होता है। छह महीने बाद उस व्यक्ति का एक घर है, नॉर्मल, बहुत अच्छा नहीं बहुत बुरा नहीं, खाने पीने के जो सामान्यतः सभी संसाधन होने चाहिए एक मिडिल क्लास फैमिली में वो सब है, गाड़ी घोड़ा है, सब कुछ है, लेकिन अब वो भी पतला हो गया और उसे भी बीपी, शुगर, ये सारी बीमारियां लगनी शुरू हो गई। तो सेठानी जी को ले जाकर के दिखाता है, बोले अब देखो इस मजदूर को, इसे कहते हैं निन्यानवे का चक्कर, क्योंकि उसको निन्यानवे मुद्राएं दी गई तो उसने निन्यानवे के साथ एंजॉय नहीं किया, अपनी लाइफ ठीक से नहीं जी, वो क्या करने लग गया, निन्यानवे को सौ करने के चक्कर में लग गया, सौ को दो सौ, दो सौ को तीन सौ, तीन सौ को चार सौ, चार सौ को पांच सौ। एक बार एक बेट दी गई उसे 99 गोल्ड कॉइन्स, लेकिन वो किसमें लगा, क्या कह रहा है यहां पे, एक बार जैसे ही टेम्पटेड हो जाता है दरवाजा उसके ऊपर बंद हो जाता है। यहां पर मजदूर उन निन्यानवे कॉइन से टेम्पटेड हुआ, अब वो उस कॉइन से दूर नहीं हो सकता, और अब वो क्या कर रहा है, बढ़ा रहा है और बढ़ा रहा है, उसे और ज्यादा करना चाहता है, हजार, दो हजार, पांच हजार, दस हजार, लाख, दस लाख, करोड़।
कभी ना खत्म होने वाली दौड़ में अब वो मजदूर लग चुका है। तो सेम कंडीशन यहाँ पर हमारे चैप्टर में भी एक्सप्रेस की गई है। It closes on him, और दरवाजा उस पर बंद हो जाता है। And then everything come to an end, और सभी चीजें उसके बाद समाप्ति पर आ जाती है, सारी चीजें उसकी लाइफ में फिर खत्म हो जाती है। The world had of course, संसार जो है वास्तविकता में never been very kind to him, कभी भी उस पर बहुत ज्यादा दयालु नहीं होता फिर संसार। So it gave him unwanted joy to think ill of it in this way. उसके वजह से क्या होता है कि it gave him unwanted joy to think ill, कि अजीब सा या एक विचित्र सा उसे इंजॉयमेंट मिलता है बुरे विचार करने में, on it in this way, इस तरीके से जब वो अपना जीवन शुरू कर देता है या अपना जीवन जीना शुरू कर देता है। यानी कि यहाँ पर ये क्या कहना चाह रहा है इस सेंटेंस से कि जब भी कोई व्यक्ति किसी एक चीज के पीछे लग जाता है या जब कोई चीज बेट की तरह उसे फंसा लेती है तो उसके बाद में वो बाकी लोगों के बारे में बहुत बुरा सोचना शुरू कर देता है। बहुत ही, अ, निम्न स्तर के, बहुत ही गिरे हुए स्तर के विचार अपने मन में लेकर आता है और उससे उसे आनंद मिलता है। जैसे ईर्ष्या, किसी इंसान के पास पैसे हैं, आपसे ज्यादा है, चलो पैसे छोड़ो, मार्क्स की बात करते हैं। कोई स्टूडेंट है जिसके टेन आउट ऑफ टेन आते हैं और आप हो सेवन पर बैठे हुए, टेन आउट ऑफ सेवन पे आप बैठे हुए हो, आप टेन आउट ऑफ टेन पे जाना चाहते हो, ठीक है, अच्छी बात है, जाना चाहिए। लेकिन अब आप क्या करोगे, जो दस लेके आ रहा है ना उसके बारे में बुरा विचार करना शुरू कर दोगे, उसकी चुगली करना शुरू कर दोगे, ये तो ऐसा है, ये तो ऐसा है, ये तो वैसा है। तो ये इस विषय में कहा जा रहा है, ठीक है। तो इस तरीके से लोग सोचना शुरू कर देते हैं और अपनी लाइफ को डिस्टर्ब करते हैं। It become a cherished pastime of his, और इसकी वजह से उसे बहुत ही एक मनोरंजित करने वाला समय उसे मिलता है, यानी कि उसे बहुत ही टाइम पास का एक जरिया मिल गया। यानी कि अब यहाँ पे जो वेगाबॉन्ड है ना, ये वेगाबॉन्ड क्या करता है कि उस पर कभी भी संसार ने कभी दया नहीं दिखाई, तो वो हमेशा दूसरों के बारे में बुरा सोचता है। ये देखो ये कैसे फंसा हुआ है, अभी देखना सुबह से शाम तक काम करेगा, सुबह से शाम तक काम करते रहेगा और ऐसे काम करते करते मर जाएगा, मेरे को तो बड़ा मजा आ रहा है ये सोच के। वेगाबॉन्ड ऐसा सोच रहा है, ये घुमक्कड़ व्यक्ति ऐसा सोच रहा है। क्यों सोच रहा है? क्योंकि दूसरे लोगों के बारे में बुरा सोच करके उसे आनंद मिलता है, उसे बहुत अच्छा लगता है कि अरे यार ये देखो इसकी लाइफ तो बर्बाद है। It become a cherished pastime, उसके लिए बहुत ही हमेशा उसे खुश रखने वाला पास टाइम बन जाता है वो। Of his during many dreary plodding to think of people he knew who had let themselves be caught in the dangerous snare. और बहुत सारी जो उसकी नीरस यात्राएँ हैं, जो उसको परेशान करने वाली, दुखी करने वाली यात्राएँ हैं, उसमें वो उन लोगों के बारे में सोचता है जिनके बारे में वो जानता है, जिन लोगों ने अपने आप को खतरनाक जाल में फंसा लिया है, यानी कि जो खुद पकड़े गए हैं खतरनाक जाल के अंदर। And of others who were still circling around, और उन लोगों के बारे में भी सोचता है जो उसके चारों तरफ चक्कर लगा रहे हैं कि भैया अब हमें भी इस जाल में फंसना है। To bait, to the bait, यानी कि उस बेट की ओर, बेट की ओर चारों तरफ चक्कर लगा रहे हैं और अब वो भी उस जाल में जाकर फंसना चाहते हैं। तो दो लोगों के बारे में बेसिकली ये बहुत बुरा और, अ, बहुत ही निम्न स्तर के विचारों में सोचता है। नंबर वन, वो लोग जो ऑलरेडी उस जाल में फंस चुके हैं बेट की वजह से, चारे की वजह से, और दूसरे वो जो अभी भी उसके चारों ओर घूम रहे हैं, यानी कि उसे देख नहीं पा रहे हैं कि ये एक फंसाने के लिए बेट लगाई गई है और उसमें जाना चाह रहे हैं। One dark evening as he was trudging along the road, he caught sight of a little grey cottage by the roadside. एक डार्क इवनिंग में, यानी कि शाम का समय हो गया है, रात्रि का समय शुरू हो गया है। एज he was trudging, वह थकावट के कारण धीरे-धीरे चल रहा था। अलोंग the road, उस रोड के साथ में, ही कॉट साइट, उसकी नजर पड़ी, उसने देखा अ लिटिल ग्रे कॉटेज, एक पुरानी सी ग्रे कलर की, यानी कि जिस पे कोई भी आकर्षक कलर नहीं हुआ हुआ, यानी कि फीका कलर जिसका हो रखा है, कॉटेज, एक छोटा सा घर या झोंपड़ी को उसने देखा by the road side, road के पास में। And he knocked on the door, और उसने वहाँ जाकर के दरवाजा खटखटाया। To ask shelter for the night, कि क्या आज रात को वो वहाँ पर शेल्टर यानी कि आश्रय ले सकता है क्या। नॉर वॉज ही रिफ्यूज्ड, उस कॉटेज का जो मालिक था उसने उसे बिल्कुल भी मना नहीं किया। इंस्टेड ऑफ, यानी उसे मना करने की बजाय, the sour faces which ordinarily met him, the owner who was an old man without wife और चाइल्ड, तो वो व्यक्ति जिसने सामान्यतः इस तरह के दुखी चेहरे को देख करके, जो कि एक साधारण व्यक्ति था, उससे मिला, और ओनर जो था, जो कि एक बूढ़ा व्यक्ति था बिना पत्नी और बच्चों के, यानी उसकी पत्नी भी नहीं थी, बच्चे भी नहीं थे, was happy to get someone to talk, वह खुश था कि चलो कोई आया है, मैं कम से कम इससे बात कर पाऊँगा, यानी कि वह भी कहीं ना कहीं अपने अकेलेपन से परेशान था। तो उस अकेलेपन से बाहर निकलने के लिए उसने एक अच्छा मौका देखा कि यार ये आया है, चलो कम से कम इससे बातचीत तो करूँगा। Talk to in his loneliness, अपने अकेलेपन में उससे बात करने के लिए कोई ना कोई तो है। Immediately he put the porridge pot on the fire, उसने जल्दी से एक दलिया बनाने के लिए उसने एक पॉट रखा फायर पे, एंड गेव हिम सपर, और उसे रात्रिकालीन भोजन, डिनर भी आप कह सकते हो, उसे डिनर कराया। Then he carved off such a big slice from his tobacco roll that it was enough both for the Stranger's pipe and his own. और उसके बाद में क्या किया, उसने कर्व किया, काटा, मोड़ा और मोड़ करके एक बड़ा सा टुकड़ा टबैको रोल में से निकाला। यानी कि टबैको रोल में से निकालने का आपको मैं क्या मीनिंग बताऊं कि टबैको की जो पत्तियां होती है वो जनरली अगर आप मार्केट में देखोगे तो कटी हुई मिलती है। पुराने ज़माने में ऐसा नहीं होता था, बड़े बड़े पत्ते आते थे, रोल किए हुए आते थे, उसको काटा जाता था, काट करके जो पाइप आती है आपने राजकुमार की मूवीज़ में देखी होंगी, उस पाइप में भर के उन्हें पिया जाता है, ठीक है। तो इस तरीके से है कि उसने एक बड़ा सा स्लाइस उससे तोड़ करके निकाला टबैको रोल से, जो कि उन दोनों के लिए बहुत था। उसने अजनबी को भी दिया पाइप, चिलम जो होती है पीने के लिए, एंड his own, और अपने खुद के लिए भी। Finally he got out an old pack of cards, और बाद में जाकर उसने एक पुरानी सी गड्डी निकाली कार्ड्स की, जिसे हम ताश कहते हैं, ताश के पत्ते निकाले, एंड प्लेड जॉलिस, और उसके बाद में उन्होंने जॉलिस जो है ताश का एक प्रकार का खेल होता है, इसे कई बार हॉलिस भी कहा जाता है। एम यहाँ साइलेंट रहता है और जे और एम, जे का जो साउंड है वो बहुत सारी जगह पर एच बन जाता है। With his guest until bed time, और उसने अपने नए गेस्ट के साथ, अपने अतिथि के साथ ताश खेलना शुरू किया जब तक कि उनके सोने का समय नहीं हो गया। The old man was just as generous with his confidence as with his porridge and tobacco. जो बूढ़ा व्यक्ति था, जो उस कॉटेज का मालिक था, वो उतना ही जेनरस यानी उदार था अपने कॉन्फिडेंस के साथ और अपने दलिए के साथ और अपने टबैको के साथ। यानी कि उसने बिल्कुल एक ही पल में सामने वाले अजनबी को अपना मान लिया कि आओ यार बैठो, खाना भी खाओ, लो मेरे साथ स्मोक भी कर लो, और अपनी गुप्त बातें भी बताने के लिए उसने उसे क्या करा, उसे सहज व्यक्ति समझ लिया कि यार ये अच्छा व्यक्ति, इससे मैं अपने राज की बात भी कर सकता हूँ। The guest was informed at once that in his days of prosperity, वो जो गेस्ट है उसे बताया गया, यानी बूढ़ा व्यक्ति उस गेस्ट को बता रहा है वेडा, वेगाबॉन्ड को, कि एक समय की बात है, पहले मैं भी कभी एक समृद्ध हुआ करता था, एक अमीर व्यक्ति हुआ करता था। His host, अपने मेज़बान को, हैड बीन अ क्रॉफ्टर, मैं एक छोटे से फार्म का मालिक था, एट रामसजो, रामसजो के अंदर आयरन वर्क्स पे, जहां पर लोहे को पीटने का काम किया जाता है, या आप आयरन फैक्ट्री कह सकते हो आयरन वर्क्स को आप, जहां पर आयरन फैक्ट्रीज होती है, हिंदी में हम कहते हैं ढलाई खाना, ठीक है। तो ढलाई खाने पर था मैं, and had worked on the land, और ज़मीन पर भी काम किया करता था। Now that he was no longer able to do day labour, अब जबकि वो दिन भर काम करने की उम्र में नहीं है, उसकी इतना साहस नहीं है कि दिन भर अब मेहनत का काम कर सके। It was his cow, अब केवल उसके पास एक गाय है, विच सपोर्टेड हिम, जो उसका सहारा थी, यानी कि गाय पाल रखी है, उसका दूध निकालता है, बेचता है और अपने खाने पीने का जुगाड़ करके एक छोटी सी झोपड़ी में रहकर खुश है। Yes that bossy was extraordinary, हाँ वो जो गाय थी वो बहुत ही असाधारण थी। She could give milk for the creamery, वो डेयरी के लिए दूध दे सकती थी एवरी डे प्रतिदिन। And last month he had received all of thirty kronor और पिछले महीने उसे पूरे तीस क्रोनोर मिले थे। क्रोनोर क्या है? एक तरह की करेंसी होती है, ठीक है? तो तीस क्रोनोर जो है उसे पेमेंट के तौर पर मिले थे उस गाय का दूध बेच करके। The stranger must have seemed incredulous for the old man got up and went to the window, took down a leather pouch which hung on a nail in the very window frame. आधा आधा करके पढ़ते ज़्यादा हो जाएगा, <laughs> ठीक है? तो यहाँ पे स्टार्टिंग की टू लाइंस देखते हैं पहले। स्ट्रेंजर जो है वो शायद उसके चेहरे पर ऐसे भाव दिखाई दे रहे थे कि उसे संदेह हो रहा है, विश्वास नहीं हो रहा। यानी कि आप मुझे कोई कहानी सुना रहे हो और मैं देख रहा हूँ, अच्छा ठीक है, बेवकूफ़ मैं ही मिला हूँ तेरे को आज सुबह से। तो उसके चेहरे पर कुछ ऐसे भाव आए कि तीस तीस क्रोनोर तुम्हें मिले, मुझे इस बात का विश्वास नहीं है। वो इस तरीके से अपने होस्ट की ओर देख रहा था। फॉर the old man, और ये देख करके जो बूढ़ा व्यक्ति है, गॉट अप, वो खड़ा हुआ, वेंट टू द विंडो, खिड़की के पास गया, took down a leather pouch, leather का एक पर्स जो है उसने वहां से लिया, विच हंग, जो कि टंगा हुआ था, ऑन the nail, एक कील पर, in the very window frame, उसी विंडो के फ्रेम पर, यानी विंडो का फ्रेम है, वहां एक कील लगी हुई है, उस पर एक लेदर का पाउच, लेदर का पर्स टंगा हुआ है, वो वो लेकर के आया। एंड पिक्ड आउट, और उसमें से निकाला, three wrinkled ten kronor bills, उसने तीन जो है क्रोनोर के, ये देखो ये रहा क्रोनोर, इस तरह का होता है, तो दस दस के उसने क्या करा, तीन नोट उसमें से ऐसे मोड़ करके रखे हुए थे, रिंकल करके, उन्हें निकाला। These he held up before the eyes of the guest, और ये नोट उसने क्या करा, उसे उसके सामने ऐसे आंखों के सामने रख के दिखाया कि देखो झूठ नहीं बोल रहा हूं, पिछले महीने गाय का दूध बेचने से मुझे तीस क्रोनोर मिले थे। नॉडिंग, सिर हिलाते हुए, नोइंगली, जानबूझकर या जानने वाले अंदाज अंदाज में। And then stuff them back into the pouch, और उसके बाद उसने वापस ठूंस करके उन्हें उस पर्स के अंदर रख दिया और पर्स को वापस टांग दिया। The next day both man got up in the good season, दोनों के दोनों लोग जो हैं वो राजी खुशी खड़े हुए, ठीक है। The crofter was in a hurry to milk his cow, crofter जो है वो थोड़ा जल्दबाजी में था कि भाई मुझे जाना है और अपनी गाय का दूध निकालना है, दूध दूना है, तो मुझे जल्दी जाना है, लेकिन कुछ कह नहीं रहा था, बस फटाफट फटाफट सब काम कर रहा था ताकि उसके गेस्ट को समझ में आ जाए कि भाई निकल, <laughs> मुझे भी काम पे जाना है, ठीक है, हो गया बहुत यारी दोस्ती, अब तू तेरे रास्ते मैं मेरे रास्ते। And the other man probably thought he should not stay in bed when the head of the house had gotten up. और जो दूसरा व्यक्ति था, ये वेगाबॉन्ड जो था, उसने शायद सोचा होगा कि उसे बेड में नहीं लेटे रहना चाहिए, जबकि घर का जो मुखिया है, हेड ऑफ द हाउस जो है, वो पहले ही उठ चुका है। They left the cottage, वो उस झोपड़ी से बाहर निकले। एट द सेम टाइम, एक ही समय पर, the crofter lock the door, और क्रॉफ्टर जो है उसने दरवाजे के ताला लगा दिया। And put the keys in his pocket, और अपनी जेब में चाबियों को रख लिया। The man with the rat trap said good bye, और वह व्यक्ति जिसके जो रेड ट्रैप्स के साथ में था, उसने कुछ टांग रखे थे अपने बेचने के लिए, उसने गुड बाय कहा और धन्यवाद दिया उसे, थैंक यू कहा। एंड देयर अपॉन, और इसके बाद each went his own way, दोनों अपने अपने रास्ते पर चले गए। यानी कि वेगाबॉन्ड जो है उसका काम है सड़क पर भटकते रहना, तो वो भटकने के लिए निकल गया। क्राफ्टर जो यहाँ पर है उसका काम है गाय का दूध निकालना, तो वो दूध निकालने के लिए गाय की तरफ चला गया। इस तरह से दोनों अपने अपने रास्ते पर चले गए। But half an hour later, अब आएगी कहानी में ट्विस्ट और मजा। लेकिन आधे घंटे के बाद द RATTRAP पेडलर, जो रेड ट्रैप वाला जो घुमक्कड़ व्यक्ति था, फेरी वाला था, वह व्यक्ति stood again before the door, वो वापस उसी दरवाजे के सामने खड़ा था जहां पर क्रॉफ्टर ने ताला लगा करके क्रॉफ्टर वहां से चला गया था। He did not try to get in, उसने अंदर घुसने की कोशिश नहीं की, यानी उसने ताला वाला तोड़कर घर में घुसने का प्रयास नहीं किया। हाउएवर, फिर भी he only went up to the window, वो केवल उस खिड़की के पास गया, स्मैश्ड, उसे तोड़ा, अ पेन, शीशा जो था, एक चार टुकड़े होते हैं ना लकड़ी के अंदर जो ऐसे लगे हुए होते हैं, उनमें से एक को तोड़ा, stuck his hand and got hold of the pouch with the thirty kronor, और उसने अपना अंदर हाथ डाला और जो कील पे टंगा हुआ एक पाउच था उसको पकड़ा और पकड़ करके उसने बाहर निकाल लिया। उस पाउच में क्या था, तीस क्रोनोर थे। अब यहां पर आप देखिए कि एक व्यक्ति है, आराम से अपने भीख मांगता हुआ घूम रहा है, खुश है अपने जीवन में, दूसरे लोगों के बारे में बुरा सोचता है, सोच क्या फर्क पड़ता है, आप मन में कोई भी किसी के लिए सोचो उससे दुनिया को तो कोई दिक्कत नहीं हो रही ना। लेकिन यहां पर अब क्या हुआ कि जैसे उसने तीस क्रोनोर दिखाए, बेट चारा, और अब इसने क्या किया, हाथ डाल करके वो सारे के सारे पैसे चुरा लिए, तीस क्रोनोर जो है उसने चुरा लिए। He took the money and thrust it into his own pocket, उसने पैसा निकाला और अपनी जेब में ठूस लिया। Then he hung the leather pouch, उसके बाद उसने वापस उस लेदर पाउच को टांग दिया, वेरी केयरफुली, बहुत सावधानी से, बैक इन इट्स प्लेस, वापस अपनी जगह पर, एंड वेंट अवे, और वहां से चला गया। As he walked along with the money, लेकिन अब, अब तक देखो कितना खुश होकर के मस्ती से घूम रहा था, अब देखना उसके विचार में, अब उसके जो साइकोलॉजी है उसमें कितना चेंज आ जाएगा। अब तक उसे किसी चीज का कोई डर नहीं था, लेकिन अब क्योंकि वो उस चारे से फंस चुका है, उसने उस चारे को खाने की कोशिश की और अब वो उससे फंस गया। अब देखिए उसके विचार कैसे बदल जाएंगे। As he walked along with the money, क्योंकि अब वो पैसे के साथ चल रहा था, इन his pocket, जो कि उसकी जेब में थे, He felt quite pleased, वो बहुत खुश महसूस कर रहा था विथ his smartness, अपनी चतुराई, अपनी चालाकी से। ही रियलाइज्ड, उसने महसूस किया, ऑफ कोर्स निसंदेह, that at first he dared not continue on the public highway. सबसे पहली चीज, उसे पब्लिक हाईवे पर चलने का साहस नहीं करना चाहिए, यानी कि जहाँ से सारे लोग आते जाते हैं उस जगह से उसे नहीं चलना चाहिए। पीछे से पुलिस आके उसे पकड़ सकती है, क्रॉफ्टर खुद भाग करके आ सकता है देखने के लिए, ढूँढने के लिए किधर गया। तो पब्लिक हाईवे पे ही तो ढूंढेगा, सड़क पे ही तो ढूंढेगा, सड़क के साथ साथ कि इधर गया है कि इधर गया है। तो उसने सबसे पहला विचार क्या किया, मुख्य सड़क पर नहीं चलना चाहिए, बट मस्ट टर्न ऑफ, बल्कि अपना रास्ता बदल लेना चाहिए the road, road से इनटू द वुड्स, और कहाँ से जाना चाहिए, जंगल में से होके जाना चाहिए। ड्यूरिंग द फर्स्ट आवर्स, पहले कुछ घंटों में, this caused him no difficulty. अब वो जंगल के रास्ते से जा रहा था तो उसे पहले कुछ घंटों में कोई भी दिक्कत, कोई भी परेशानी नहीं हुई, वह आराम से जंगल के रास्ते आगे की ओर बढ़ता गया। लेटर इन द डे, और बाद का जो दिन था, इट बिकम वर्स, अब चीजें बहुत बद से बदतर होने लगी। For it was a big and confusing forest, क्योंकि उसके लिए एक बहुत बड़ा सा और कंफ्यूजिंग फॉरेस्ट था। अब डायरेक्शन का तो वहाँ कुछ पता चलता नहीं है, दाएँ गए फिर बाएँ घूम गए फिर दाएँ गए, तो पता ही नहीं चल रहा किधर जा रहे हैं किधर नहीं जा रहे। Which he had forgotten, he had gotten into, तो उस कंफ्यूजिंग फॉरेस्ट में वो फंस गया था। ही ट्राइड, उसने कोशिश की, टू बी श्योर, इस चीज में आश्वस्त होने के लिए, श्योर होने के लिए, to walk in the definite direction, कि वो एक ही दिशा में चले तो कहीं तो निकलेगा जंगल से बाहर। But the path twisted back and forth, लेकिन जो रास्ते थे वो रास्ते ऐसे ऐसे थे, घूम के आगे जाते फिर पीछे आ जाते, फिर पीछे आके फिर आगे जाते, फिर कहीं दाएँ मुड़ जाते बाएँ मुड़ जाते। तो उसे ऐसा लग रहा था मैं जंगल में एक ही एरिया में गोल गोल घूम रहा हूँ, क्योंकि जो पगडंडियाँ थी, जो रास्ते थे, पाथ जो बने हुए थे वहाँ, वो ट्विस्ट होकर के आगे बढ़ते, फिर वापस पीछे आ जाते, फिर पीछे से आगे चले जाते, सो स्ट्रेंजली, बहुत अजीब तरीके से। He walked and walked without coming to the end of the wood, वो बस चलता रहा चलता रहा चलता रहा और जंगल के किनारे तक नहीं आ पाया। एंड फाइनली ही रियलाइज्ड, और अंततः उसने महसूस किया that he had only been walking around in the same part of the forest. अंत में उसे विश्वास हुआ, पता चला कि जंगल का एक ही इलाका है जिसमें वो गोल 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 घूमे जा रहा है, आगे पीछे दाएँ बाएँ हो रहा है, लेकिन वो कहीं उससे बाहर नहीं निकल रहा। All at once he recalled, अचानक उसे याद आया, his thoughts about the world, कि संसार के बारे में वो क्या सोचता है, क्या सोचता है संसार के बारे में। ये पूरा संसार एक RATTRAP है, इस संसार में उपस्थित अलग-अलग चीज़ें जो है वो क्या हैं, बेट्स हैं, चारा है, और उनके चक्कर में व्यक्ति वहाँ जाकर के फंस जाता है। तो वर्ल्ड और RATTRAP के बारे में उसका ये कॉन्सेप्ट था, इसके बारे में वो सोचता है। नाउ हिज ओन टर्न, अब ये उसकी खुद की बारी थी, हेड कम जो कि आ चुकी थी, उसकी बारी आ चुकी थी। He had let himself be fooled by a bait, उसने अपने आप को मूर्ख बनने दिया एक चारे से, एंड हैड बीन कॉट, और पकड़ा गया। द होल फॉरेस्ट, पूरा का पूरा जो जंगल है, विथ इट्स ट्रंक्स, जो इसमें तने हैं, एंड ब्रांचेस, इसकी शाखाएं जो हैं, इट्स थिकेट्स, उसके कुंज या झुरमुट जो बने हुए हैं, एंड फॉलन लॉग्स, और बड़े-बड़े लकड़ी के जो गट्ठड़ हैं वो, क्लोज्ड इन अपॉन हिम, जिसे चारों तरफ से जिन सारी चीजों ने इसे घेर रखा है, लाइक एन इम्पेनिट्रेबल, यानी कि अगम या दुर्गम स्थिति में प्रिजन, जेल के समान, फ्रॉम which, जिससे कि ही कुड नेवर एस्केप, जिससे वो कभी भाग नहीं सकता। अब उसे यहाँ से क्या महसूस हो रहा है, ये इतना जो द होल फॉरेस्ट जो है, इस पैराग्राफ को समझ लेते हैं, इस अंश को समझ लेते हैं। ये पूरा का पूरा जो जंगल है, इसके जो भी, आ, तने हैं, जो भी शाखाएं हैं, बड़े-बड़े लकड़ी के गट्ठड़ पड़े हैं, झुंड में जो बने हुए बड़े-बड़े पेड़ हैं, ये सब क्या है, ये सब प्रिजन है। ये एक उसके लिए जेल बन गया है। अब वो इस जेल से बाहर नहीं निकल पा रहा। मुझे एक सवाल का जवाब दो, वो जंगल में क्यों गया? Why he went to the jungle? वह व्यक्ति जंगल में क्यों गया? नीचे फटाफट कमेंट में बताओ, मैं रुक जाऊंगा, दो पांच सेकंड में रुक जाऊंगा, कोई टेंशन नहीं। क्यों गया था वो जंगल में? क्या जरूरत पड़ी उसे जंगल में जाने की? हमेशा रोड से रोड, एक शहर से दूसरे शहर घूमता रहता था, आज वो जंगल में क्यों गया? प्रिजन में अब वो फंस चुका है चारों तरफ से, जिससे अब वो कभी भी बाहर नहीं निकल सकता। वो जंगल में गया क्योंकि उसने वो बेट, वो चारा खाया। क्या बेट था? थर्टी क्रोनोर। अगर वो उस तीस क्रोनोर को हाथ नहीं लगाता, अगर उस बेट में नहीं फंसता, तो आज भी वो अपने रास्ते पे सीधा सीधा जा सकता था और इस तरीके से एक अजीबोगरीब जंगल में वो नहीं फंसता। It was late in December, ये दिसंबर के अंत का समय था, यानी कि जहां पर दिसंबर खत्म होने वाला होता है। Darkness was already descending, darkness जो है वो ऑलरेडी बढ़ना शुरू हो गई थी, आसमान से नीचे की ओर उतरना शुरू हुई थी। ओवर द फॉरेस्ट, उस पूरे जंगल पे छा गई थी। दिस इंक्रीज्ड द डेंजर, और इससे खतरा और ज्यादा बढ़ गया था। And increased also his gloom and despair, और इसकी वजह से उसकी उदासी और उसकी निराशा भी बढ़ गई थी, क्योंकि अब तक तो सब दिखाई दे रहा था, तभी जंगल से बाहर नहीं निकल पा रहा भाई, अब तो कुछ दिखाई भी नहीं दे रहा, निकलूंगा कहाँ? और जंगल, आसपास पेड़ पौधे, नदियां वगैरह हैं तो और ठंडा, दिसंबर के टाइम में ऐसा लग रहा है जान ही निकल जाएगी। Finally he saw no way out, अचानक उसे ध्यान आया कि अब यहां से बाहर निकलने का कोई रास्ता नहीं है। उसने देखा कि यहां से कैसे भी बाहर नहीं निकल सकते। एंड ही सैंक डाउन, और वो जमीन पर गिर गया, on the ground, tired to death, इतना थका हुआ कि उसे ऐसा लग रहा था कि बस मैं यहां मर ही जाऊंगा। Thinking that his last moment, और अपने अंतिम क्षणों के बारे में सोच रहा था कि मेरे अंतिम क्षण अब आ चुके हैं, had come. But just as he laid, लेकिन जैसे ही वो वहां लेटा, His head on the ground, उसका सर जो है वो जमीन पर लग चुका था, जमीन तक पहुंच चुका था। ही हर्ड अ साउंड, उसने एक आवाज सुनी। अ हार्ड रेगुलर थम्पिंग, एक लगातार जोर जोर से पीटने वाली थप थप की आवाज, इस तरीके से थप थप की आवाज उसे आई। There was no doubt as to what that was, और उस आवाज को सुन के समझ में आ गया कि इसमें कोई शक नहीं है कि ये क्या है। ही रेज्ड हिमसेल्फ, उसने अपने आप को खड़ा किया। Those are the hammer strokes, ये हथौड़े को मारने की आवाज थी। फ्रॉम एन आयरन मिल, एक आयरन मिल से, एक ढलाई खाने से। ही थॉट, इसने विचार, उसने विचार किया, there must be people nearby, के आसपास कोई लोग होने चाहिए। He summoned all his strength, उसने अपनी सारी ताकत को इकट्ठा किया। गॉट अप, खड़ा हुआ, and staggered in the direction of the sound, और लड़खड़ाते हुए धीरे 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 जिस दिशा से वो आवाज आ रही थी उस दिशा की ओर चलना जाना शुरू किया। The Ramusjo iron works, Ramusjo iron works सामने था, which are now closed, which are now close down, जो कि अब बंद हो चुका था, वर जो कि नॉट सो लॉन्ग अगो, लेकिन बहुत पहले नहीं। अ लार्ज प्लांट, एक बड़ा सा कारखाना था, विथ स्मेल्टर, जिसके आगे प्रगालक लगे हुए थे, रोलिंग मिल, जिसके आगे रोलिंग मिल यानी कि जहां पर आप, आ, लोहे को एक शीट के रूप में चेंज करते हैं, वो रोलिंग मिल्स होती है। एंड फॉर्ज, और एक ढलाई घर था। फॉर्ज का मतलब आप कह सकते हैं जहां पर भट्टी होती है जिसमें कच्चे लोहे को पिघला करके और उसमें से जो प्रॉपर लोहा होता है उसे निकाला जाता है। In the summer time long lines of heavy loaded barges and scows slid down to the canal which led to a large inland lake. ठीक है, तो यहाँ पे ये क्या कह रहा है कि समर टाइम में बड़ी-बड़ी पंक्तियां जो है जिसमें बहुत बड़ी तरीके से, बहुत भारी तरीके से लोहा जो है वो भरा हुआ रहता है, कच्चा लोहा भरा हुआ रहता है, उसकी नाव और छोटी जो, अ, कैनोपीज होती हैं वो है वो तैर करके नीचे आती है कैनल से, जो कि बड़े से इनलैंड की ओर, इनलैंड यानी कि नहर के पास वाली जो भूमि है वहां तक उस सारे लोहे वगैरह को लाया जाता है इस भाग में, और पूरा लोहा इस रामसजो मिल के आसपास लाया जाता है, कच्चा लोहा। And in the winter time, और विंटर के समय में the roads, the roads near the mill were black from all the coal dust which shifted down from the big charcoal crates, यानी बड़ी-बड़ी जो चारकोल की जो टोकरियां हैं चारकोल का मतलब होता है कोयला। तो कोयले की टोकरियों से कोयला जो भट्टी में डाला जाता है उससे कोयले का कुछ धुआँ जो है या धुंध जो है या उसका आप कह सकते हो राख जो है वो उड़ करके आती है सड़कों पर और सड़कों को काला कर देती है, ठीक है। तो कोल डस्ट से यानी कोल के आसपास जो डस्ट रहती है उससे पूरा का पूरा जो रोड है वो काला हो रखा था। तो यानी कि विंटर टाइम में रोड्स काली रहती हैं और समर टाइम में कैनल से जो है वहां पर सारी चीजें लाई जाती हैं। During one of the long dark evening just before Christmas, यानी कि क्रिसमस से जस्ट पहले, यानी कि 25 पहले ही बोल दिया दिसंबर लास्ट, तो 20-21 दिसंबर के आसपास की कहानी चल रही है। Long dark evening just before Christmas, एक ऐसी शाम जो कि बहुत लंबी शाम होने वाली है और डार्क है, अंधेरे से भरी हुई है क्रिसमस से जस्ट पहले। The master smith and his helper sat in the dark forge. Master जो स्मिथ है यानी आयरन स्मिथ जो है जिसे हम लोहार कहते हैं, और उसके जो भी हेल्पर्स हैं वो एक अंधेरे फॉर्ज में यानी कि एक अंधेरे से भरे हुए भट्टी घर में, भट्टी खाने में बैठे हुए हैं। नियर the furnace, उस भट्टी के पास में, waiting for the pig iron. Pig iron का मतलब होता है कच्चा लोहा, तो पिग आयरन जो है, कच्चा लोहा जो है उसका इंतजार कर रहे हैं। Which had been put in the fire, जिसे कि आग में रखा गया है। To be ready to put on the anvil, जिसे निहाई के आसपास रख सके जहां पर उसे कूटने का काम होगा। निहाई मतलब जहां पर उसे कूटा जाएगा। अभी जो पिग आयरन है वो कहाँ रखा हुआ है? फॉर्ज में रखा हुआ है, आग में रखा हुआ है, ताकि वो थोड़ा सा आ, लाल हो जाए, कच्चा हो जाए या उसका आकार बदलने लायक हो जाए। उसके बाद में उसे ढलाई खाने में लाया जाएगा जहां पर उसे कूट करके एक प्रॉपर आकार दिया जाएगा। एवरी now and then, यदा कदा, हर थोड़े थोड़े समय पर, one of them got up to stir the glowing mass with a long iron bar, यानी कि हर थोड़े दिन में, हर थोड़ी देर में एक कोई उनमें से एक व्यक्ति खड़ा होता है, एक बड़ी सी आयरन की रॉड रहता है और नीचे जो आग लगी हुई है जहां पर कोयले वगैरह जल रहे हैं उसे हिलाता है, कोयलों को थोड़ा आगे पीछे कर देता है, ठीक है। क्योंकि कोयले क्या है ना कि अगर जो तेज जल रहे हैं वो ऊपर आ जाए और जिन पर राख या डस्ट जो है वो जम गई है वो थोड़े से डस्ट हट जाए, तो उसके लिए उनको क्या करा जाता है, बार बार कुरेदा जाता है। तो वही चीज यहाँ पर उनमें से हर व्यक्ति कुछ देर में खड़ा होकर कर रहा है। Returning in a few moments, कुछ ही क्षणों में वापस आ जाता है। Dripping with perspiration through as was the custom, he wore nothing but a long skirt and a pair of wooden shoes. और उसके बाद में जब वो वापस आता है तो उसका पसीना टपक रहा होता है थ्रू, जैसा कि कस्टम है वहां पर कपड़े पहनने का। ही वोर नथिंग, उसने ज़्यादा कुछ नहीं पहन रखा है, एक लंबा सा रोब टाइप का पहन रखा है लॉन्ग लॉन्ग शर्ट के साथ में, and a pair of wooden shoes, और लकड़ी के उसने वहां पर जूते पहन रखे हैं, क्योंकि अगर आप रबड़ वगैरह के पहनोगे और गलती से एक भी कोयला गिर गया रबड़ के शूज़ पे तो वो तो एक सेकंड में छेद कर देगा उसमें। तो वुडन में वो इतना चांसेस नहीं होता और बहुत आसानी से पैरों को चोट नहीं पहुंचती, इसलिए वहां पर उसने वुडन शूज जो है पहन रखे हैं। All the time there were many sounds to be heard in the forge. All the time यानी कि हर समय वहाँ पर बहुत सारी आवाजें आती है जिन्हें उस भट्टी के आसपास से यानी कि उस फॉर्ज के आसपास से सुना जा सकता है। द बिग बेलोज, बड़ी धोंकने की आवाज, ग्रोन्ड यानी कि जिसकी आवाज आती है, and the burning coal cracked, और जलते हुए जो कोयला है उसके चटकने की आवाजें आती है। द फायर बॉय शोविल्ड, और जो फायर बॉय है वो कोयलों को इधर उधर डालता है। चारकोल इनटू द माउ, जो कि उस भट्टी के मुँह में चारकोल को डालता है, ऑफ द फर्नेस, उस भट्टी के वहाँ पे, with a great deal of clatter, और जब वो उसे डालता है, कोयले उसमें डालता है, तो खड़खड़ खड़खड़ की बहुत ज़्यादा आवाज़ होती है जिसे क्लैटर कहा जाता है। क्लैटरिंग आवाज़ वहाँ पर सुनाई देती है। आउटसाइड रोड द वाटरफॉल, और उस भट्टी के, सॉरी, उस कारखाने के जस्ट बाहर जो है वो तेजी से गिरते हुए झरने की आवाज़ वहाँ पर सुनाई देती है। And a sharp north wind whipped the rain against the brick tiled roof, और जो शार्प नॉर्थ की जो विंड है यानी कि तेजी से चलने वाली जो तीखी हवा है, नॉर्थ की तरफ से चलने वाली हवा, वो जो रेन है यानी बरसात को इतना जोर से उन टाइल्स पे मारती है, यानी कि जो आपका कारखाना बना हुआ है उसके ऊपर इस तरह की टाइल्स बनी हुई है जो एक के ऊपर एक जमाई जाती है ना ऐसे नीचे की ओर वन टू वन, तो उसके ऊपर बहुत जोर से गिरती है और ऐसा लगता है जैसे कोड़े मारने की आवाज आ रही हो। द रेन किस पर? ब्रिक टाइल, यानी कि जो कच्ची, अ, मिट्टी के बने हुए जो टाइल्स होती हैं वै-, वैसी टाइल्स वहाँ पर लगी हुई है रूफ पर, छत पर। It was probably on account of all this noise, और कारण ये है कि शायद इन्हीं सभी कारणों से वहाँ पर बहुत ज़्यादा शोर रहता है। That the blacksmith did not notice that a man had open the gate, और इन्हीं सब शोर शराबे की वजह से जो ब्लैक स्मिथ है यानी कि जो लोहार है, जिसे हम आयरन स्मिथ भी कह सकते हैं, ब्लैक स्मिथ का मतलब आप ये कह सकते हो कि जो कोयले का काम करता है, ठीक है, उसने ध्यान नहीं दिया कि एक आदमी ने दरवाजा खोला एंड एंटर्ड द फॉर्ज, और उस भट्टी वाली जगह में या ढलाई खाने में उसने प्रवेश किया। Until he stood close up to the furnace, जब तक वह चलते चलते उस भट्टी के बिल्कुल पास नहीं पहुँच गया, यानी कि उसने ढलाई खाने का दरवाजा खोला लेकिन इतना शोर शराबा हो रहा था कि ब्लैक स्मिथ ने उधर ध्यान नहीं दिया और वो आकर के उस भट्टी के पास में जहाँ आग जल रही थी वहाँ पर पास में आकर खड़ा हो जाता है बिल्कुल, तब तक उसका ध्यान, ब्लैक स्मिथ का ध्यान उस पर नहीं जाता। श्योरली, निश्चित ही, इट वॉज नथिंग अनयूजुअल, यानी इसमें कुछ भी अस्वाभाविक नहीं था, इसमें कुछ भी अजीब सा नहीं था। फॉर पुअर वेगाबॉन्ड्स, क्योंकि गरीब जो वेगाबॉन्ड्स हैं, जो घुमक्कड़ लोग हैं, विदाउट एनी बेटर शेल्टर, क्योंकि वो ऐसे जो कारखाने हैं वहाँ पर आकर थोड़ी देर रुक जाते हैं या रात को आश्रम, आश्रय ले लेते हैं। इसमें कुछ भी अजीब इसलिए नहीं है क्योंकि उनके लिए इससे बेहतर और कोई जगह हो नहीं सकती रात को रुकने के लिए। For the night to be attracted to the forge, ऐसी रात में ऐसी फॉर्ज यानी ऐसे जो ढलाई खाने हैं उनकी ओर वो अट्रैक्ट क्यों होते हैं? बाय the glow, जो चमक होती है उनकी लाइट की, विच एस्केप्ड थ्रू, वो चमक जो कि बाहर निकलती है, द सूथी पेन्स, जो कांच होते हैं वहाँ पर, उस कांच के जरिए बाहर जो है उन्हें बाहर रोशनी दिखाई देती है। किसकी? भट्टियों की रोशनी वहाँ दिखाई देती है। And to come in to warm themselves, और वो वहाँ से क्या करते हैं, अंदर आ जाते हैं केवल अपने आप को गर्म रखने के लिए, in front of the fire, ताकि वो खुद को आग के सामने रख सके, उस फायर के सामने थोड़ी देर के लिए गर्मी हासिल कर सकें। द ब्लैक स्मिथ्स ग्लैंस्ड, और ब्लैक स्मिथ जो होते हैं वो उनकी तरफ देखते हैं, उसने उसकी तरफ देखा, ओनली कैजुअली, बिल्कुल साधारण तौर से, हाँ ठीक है, हाँ, कौन है, आई है, ठीक है, ठीक, कोई दिक्कत नहीं। एंड इनडिफरेंटली, और निरपेक्ष भाव से, यानी उन्हें कोई फर्क नहीं पड़ता कि आए हैं ठीक, नहीं आए चले गए ठीक। एट द इंट्रूडर, उन घुसपैठियों की ओर, he look the way people of his type usually did, और उसने देखा है कि इस तरह के जो वेगाबॉन्ड लोग जो होते हैं, घुमक्कड़ लोग जो होते हैं, वो आमतौर पर किस तरह का काम करते हैं या क्या करते हैं। विथ अ लॉन्ग बियर्ड, एक बड़ी सी दाढ़ी, dirty ragged and with a bunch of rattraps. उसने उसकी ओर देखा, बड़ी सी दाढ़ी थी, उसके गंदे और फटे हाल जो उसके कपड़े थे, और उसके पास कुछ गुच्छे लटके हुए थे, कुछ रेड ट्रैप उसने अपने गर्दन में लटका रखे थे, डेगलिंग जो कि लटके हुए थे ऑन his chest, उसकी चेस्ट पे, यानी गर्दन के सहारे उसने अपनी चेस्ट के यहाँ पर कुछ रेड ट्रैप जो है वो टांग रखे थे बेचने के लिए। He asked permission to stay, और जो ये वेगाबॉन्ड है उसने वहाँ कुछ समय रुकने के लिए, वहाँ पर रात गुजारने के लिए उसने उससे परमिशन मांगी। And the master blacksmith nodded, और उसने हाँ में सर हिला दिया कि हाँ ठीक है रुक जाओ। A haughty consent without honouring him with a single word, यानी कि ऐसा घमंड भरी एक सहमति थी कि हाँ ठीक है रुक जाओ। उसने एक शब्द भी नहीं बोला और किसी भी तरीके से उसका सम्मान करने का प्रयास नहीं किया, यानी कि उसने कहा भाई मैं रुक जाऊँ, कुछ नहीं बोला, उसे कोई फर्क नहीं पड़ता, एक शब्द भी नहीं बोला, ना वर्ड से, ना एक्शन से, ना ग्लैंस से, किसी भी तरीके से उसे कोई ऑनर नहीं दिया गया। The tramp, यानी वह घुमक्कड़ व्यक्ति जो था, did not से एनीथिंग, उसने भी कुछ नहीं कहा। Either he had not come there to talk, क्योंकि वो वहाँ किसी से बात करने नहीं आया था। Only to warm himself and sleep, वो वहाँ केवल किस लिए आया था कि वो अपने आप को गर्म कर सके, गर्म रख सके इस दिसंबर की रात में और ठीक से सो सके।
फटाफट से कहानी जो है उसे रिवाइज करते हैं और रिवाइज करके देखते हैं कि इस कहानी में हमने क्या देखा। एक घुमक्कड़ व्यक्ति है, दुनिया के बारे में अजीबोगरीब चीज़ें सोचता है, उसे लगता है पूरी दुनिया एक RATTRAP है। घूमते फिरते एक क्रॉफ्टर के यहाँ जा पहुंचता है, वहाँ नाइट स्टे करता है, अच्छे से उसके साथ ताश वगैरह खेलता है। सुबह उठ करके दोनों अपने अपने रास्ते पे चले जाते हैं और आधे घंटे बाद वे वापस वहीं पहुंच जाता है, खिड़की तोड़ता है, तीस क्रोनर वहां से चुरा लेता है, खुशी खुशी जाने लगता है। फिर लगता है रोड पे नहीं चलना चाहिए बाबू, फंस जाएंगे, ऐसा सोच करके जंगल में चला जाता है, जंगल में खो जाता है, भटकता रहता है, भटकता रहता है, भटकता रहता है। फिर अपने आप को दोष देता है कि जैसे दुनिया बेट के पीछे फंसती है, मैं भी आज तीस क्रोनर की उस बेट के पीछे फंस चुका हूं और अब मैं प्रिजन में, जेल में कैद हो चुका हूं। जेल कैसा? जंगल रूपी जेल, जिसके चारों तरफ शाखाएं हैं, बड़े-बड़े गुच्छे वाले पेड़ हैं और, अ, शाखाएं हैं, तना है और मोटे लकड़ी के गट्ठड़ पड़े हैं, लेकिन मैं इससे बाहर नहीं निकल पा रहा हूँ। और ऐसा सोच करके जब लास्ट में थक हार जाता है, वहीं पर लेट जाता है। लेटने के बाद कुछ दूरी से उसे आवाज़ सुनाई देती है, वहाँ पर वो जाता है, जाकर के जो ब्लैकस्मिथ वहाँ पर है, जो वहाँ पर लोहार है और जो वहाँ पर, अ, कोयले का काम करने वाले लोग हैं, उनसे परमिशन लेकर के और वहाँ पर अपने आप को गर्म करने के लिए, सोने के लिए वहाँ पर रुक जाता है। ये आज की स्टोरी का फर्स्ट पार्ट है जो हम लोगों ने डिस्कस किया है। इसके आगे के जो पार्ट्स आएंगे वो भी हम लोग अच्छे से डिस्कस करेंगे। तो मैंने आप लोगों से एक चीज़ कही थी कि ये अभी नहीं कहेगा, ये बाद में कहेगा, मैं अभी कह देता हूँ कि अगर आप RATTRAP में नहीं फंसना चाहते तो अपने रियल एम, आपके वास्तविक उद्देश्य और बेट्स जो हैं, यानी कि आपके फंसाने के लिए जो चारा फेंका जाता है, उन दोनों में अंतर करना सीखिए कि क्या आपके रियल एम्स हैं जिनके लिए आपको काम करना है और कौन से बेट्स हैं जहां पर आप अपने रास्ते से हट जाएंगे। यानी कौन से बेट्स हैं जो आपको मेन रोड पे चलने की बजाय आपको प्रेरित करते हैं कि आप जंगल के रास्ते से जाइए। तो अगर आपने अपनी लाइफ में ऐसी कुछ एक्सपीरियंसेस किए हैं जिसमें आपको लगता है कि सर ये लग रहा था कि रियल डायरेक्शन तो ये है, लेकिन बीच में ये बेट आया और मैं मिसलीड हो गया या मैं मिसडायरेक्टेड हो गया, कि मेरा डायरेक्शन जो है काम करने का या चलने का वो चेंज हो गया, नॉट फिजिकली मेंटली, कि आपने कुछ सोच करके, कुछ समझ करके कुछ काम कर रहे थे, लेकिन फिर कुछ ऐसा लुभावना कोई ऑफर आया या कोई परिस्थिति आई कि आपने अपने डायरेक्शन को छोड़ करके डायरेक्शन चेंज कर लिया और उसकी वजह से आपको अगर कोई नुकसान उठाना पड़ा या कोई तकलीफ या मुसीबत सहन करनी पड़ी, अगर आपका ऐसा कोई एक्सपीरियंस रहा है हमारे साथ Share कीजिए। एंड अगर मेरे को कोई अपना याद आएगा तो मैं भी Share करूंगा, लेकिन लास्ट वीडियो में। <laughs> Till that, take care of yourself. Thank you very much and I will see you soon. Bye bye, take care.